सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका है और हम सभी लोग socks पहनते हैं, तो क्यों ना इन्हीं socks को हम घर में बनाएं अपने पुराने रिजेक्टेड कपड़ों से। स्वागत है आपका मेरे चैनल में, मेरा नाम है पूनम। कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज का जो वीडियो है बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। इस तरीके की socks हम घर में बना सकते हैं। आपने थंबनेल देख ही लिया है। तो होता है ना, कई लोगों के पास सिलाई मशीन नहीं होती है, तो आज का जो वीडियो है वो मैं शेयर करूंगी सुई धागे से हम लोग घर पे ही रिजेक्टेड कपड़ों से इजीली socks कैसे बनाएं। तो यहाँ पे मैंने कपड़ा ले लिया है, मेरा एक पुराना सूट है रिजेक्ट हुआ था, वो कपड़ा मैंने लिया है, डबल है और जो सीधा वाला साइड है ना वो ऊपर की साइड ही है, ठीक है। तो मतलब दोनों साइड सीधी वाली साइड लेना है हमें। और यहाँ पर हमें फोर लेयर्स बनानी है नौ बाय दस की। तो यहाँ पर देखिए नौ इंच मैंने कट कर लिया है। अब मैं दस इंच को इस तरीके से निशान लगाऊंगी, यहाँ से कट कर लूँगी और जहाँ से फिर फोल्ड किया है ना उसे फोल्ड करके कट कर लूँगी। तो यानी कि फोर लेयर्स चाहिए हमें टोटल नौ बाय दस की, और कपड़ा हमें इसी तरीके से सीधा ही रखना है। और आज का जो वीडियो है ना वो वैसे भी बहुत ज़्यादा स्पेशल है। कई लोग होते हैं जिनको सिलाई मशीन चलानी नहीं आती है, तो आज का जो वीडियो है बहुत अच्छा होने वाला है, जिसमें कि मैं बिना सिलाई मशीन के socks बनाना बताऊंगी। जो कई लेडीज़ होती हैं जिनके पास मशीन नहीं होती है या वो सिलाई करना नहीं जानती हैं, तो नॉर्मल सुई धागे से टाँके लगा के भी वो बहुत अच्छी socks बना सकती हैं। तो यहाँ देख सकते हैं दस इंच लेंथ में है और जो नौ इंच वाला पार्ट था ना उसको मैंने फ़ोल्ड कर दिया है। अब जो मैंने इसको फ़ोल्ड किया है इस साइड से मैं यहाँ पर चार इंच पे निशान लगा दूंगी इस तरीके से। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ सुई धागा। बहुत इजी हो जाता है, जो भी चीज़ें मतलब बहुत नॉर्मल सी और सिंपल सी चीज़ है जो कि आप सीधे सीधे टाँके लगा के ना ये socks बना सकते हैं। देखने में कई लोग डरते हैं कि हम लोग नहीं बना पाएंगे, हमें सिलाई मशीन चलाना नहीं आती है, या फिर कई लोगों के पास सिलाई मशीन नहीं होती है। तो इसका बहुत अच्छा सॉल्यूशन है कि आप नॉर्मली सुई धागे से भी इसको आराम से बना सकते हैं। तो यहाँ पर जो मैंने ऊपर की साइड चार इंच का निशान लगाया था, इसमें मैं इस तरीके से देखिए छोटे-छोटे पास-पास ना टाँके लगा दूंगी। ये देखिए यहाँ पर लास्ट में फिर मैंने गांठ लगा दी है और एक ये इस तरीके से हो गया। अब सेम यही वाला प्रोसेस ना हमें दूसरे वाले में भी करना है। फोल्ड करके चार इंच पर निशान लगा के वहाँ पे भी कच्चा कर लेना है। अब देखिए जो पार्ट खुला हुआ है ना, बाकी जो बचा हुआ पार्ट है, इसको मैं इस तरीके से देखिए फोल्ड करूँगी। और यहाँ पे भी ना सिंपली सा जैसे हमने उधर सिलाई की है, टाँके लगाए हैं, यहाँ पे भी मैं सुई धागे से टाँके लगा दूंगी दोनों ही जुराबों में।
तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, मुश्किल से आपको 10 से 15 मिनट में ये Socks बन के रेडी हो जाती है, या इससे भी कम टाइम बोल सकते हैं क्योंकि सिंपली टाँके लगाने हैं बस। तो सात से आठ मिनट के अंदर ना आपकी ये Socks बन के रेडी हो जाएगी। तो जिस तरीके से मैंने ये देखिए ये वाला खुला हुआ पार्ट मोड़ के सिलाई कर दी है, ऐसे ही दूसरे वाले पार्ट को भी कर लेंगे। ठीक है, अब ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से मुझे इसे फोल्ड करना है और सिलाई वाला पार्ट देखिएगा ऊपर की साइड आए। ठीक है, अब अपना पैर आप रख लेंगे यहाँ पर और इस तरीके से निशान लगा लेंगे। आप अपना पैर कर लें या जिसकी भी Socks आप बनाना चाहते हैं उसके पैर की इस तरीके से शेप पे ना ये देखिए टोज़ जो है उसमें बीच में इस तरीके से करके आप निशान लगा लें। इसे चौक से फिर डार्क कर लेंगे और ये देखिए सीधा ही है अभी ये। और यहाँ पे ये देखिए ये वाला पार्ट मैंने इसके ऊपर रखा है और इसे थोड़ा सा इस तरीके से करेंगे ना तो जो प्रिंट है उस साइड वो इस साइड भी आ जाएगा। अब बस जो निशान लगाया है इसको मैं डार्क कर लूँगी। आप चाहे तो दूसरे वाले जो पैर है ना उसमें पैर रख के भी आप निशान लगा सकते हैं। तो ये देख सकते हैं दोनों इक्वल हुए हैं और जो मैंने अब निशान लगाए हैं ना इसके ऊपर मैं सिंपली सा सिलाई लगा दूँगी, कच्चा कर दूँगी। अगर आप सिलाई मशीन से करते हैं ना तो बहुत ही आराम से ये चार मिनट के अंदर आपकी Socks बन के रेडी हो जाएगी, क्योंकि थोड़ा सा हाथ से सिलने में, टाँके लगाने में दो चार मिनट एक्स्ट्रा लग जाते हैं। तो बस यहाँ पर देखिए मैंने सिलाई कर दी है और जिस शेप में मैंने सिलाई की है ना उससे थोड़ा-थोड़ा एक्स्ट्रा उसी शेप को लेकर मैंने इसको कट कर लिया है। अब यहाँ पर देखिए मैंने इस तरीके से फोल्ड किया है और जो पीछे वाला एरिया है यहाँ पर मैं आधा इंच के आसपास लूँगी और यहाँ पर स्ट्रेट लाइन ला के नीचे की साइड से ना थोड़ा सा घुमाव दे दूँगी। ये देखिए ये चीज़ दोनों में करनी है, ऐसे फोल्ड करना है और निशान लगा के मैंने नीचे को थोड़ा सा गोलाई दे दी है। तो बस यहाँ पर जो चौक से निशान लगाया है आप फटाफट से इस पे सिलाई कीजिए, टाँके लगाइए और बस जो थोड़ा सा नीचे से गोलाई है वहाँ पर गोलाई से कट करके यहाँ पर स्ट्रेट कटिंग कर दीजिए इस तरीके से। तो सेम यही वाला प्रोसेस दूसरे वाले Socks में भी करना है। तो ये देखिए मैंने सिलाई लगा दी है और नीचे से कट भी कर दिया है, उसे राउंड शेप दे दी है। तो बस अब मैंने इसे कर लिया है सीधा और अच्छे से जो सिलाई की है ना उसके कॉर्नर्स वगैरह देखिए यहाँ पर मैं निकाल लूँगी। तो बस देखिए पाँच से सात मिनट के अंदर ही आपकी इतनी प्यारी Socks बनके तैयार है। तो होता है ना जैसे हम लोग किचन में काम करते हैं वहाँ पर शूज़ नहीं पहनते हैं, स्लीपर्स नहीं पहनते हैं, तो इस तरह की Socks आप किचन में भी पहन के जा सकते हैं। तो ये देखिए कितनी बढ़िया Socks बन के रेडी हुई है।
और मशीन का कोई झंझट नहीं है, सुई धागे से आपके पास अगर सूट में से कोई कपड़ा बचा है या कोई भी आपका गर्म कपड़ा बचा है, आप उससे भी इजीली बहुत ही प्यारी और गरम-गरम Socks बना सकते हैं। तो वीडियो कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो अगर पसंद आती है ना तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ ऐसी ही अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।